हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास 20 इंच का एक <clears throat> LG company का एक टीवी है। इस टीवी का प्रॉब्लम देखूंगा, SOLUTION करके ही बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया ऐसे वाला वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, ये वाला प्रॉब्लम क्या है वो पहले देख लेते हैं। दोस्तों मैं जब टीवी को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद हमारे पास जो पावर इंडिकेटर होता है, पावर इंडिकेटर ऑन हो जाता है। ऑन होने के बाद ये डिम हो जाता है, आ, हल्का सा डिम हो जाता है। उसके बाद हमारा टीवी स्टार्टिंग हो जाता है। लेकिन स्टार्टिंग होने के बाद जो हमारा पिक्चर होना चाहिए, देखिए हल्का सा एक लाइट आ रहा है और हमारा टीवी स्क्रीन पे जो पिक्चर होना चाहिए वो पिक्चर नहीं है। और ब्लू बैक जो है वो हल्का सा एक ब्लू बैक आ रहा है, लेकिन पिक्चर सही तरीके से नहीं आ रहा है। मैं ए भी कोड को लगा के रखा हूँ, मैं ए भी कर देता हूँ मुठ को, देखिए ए भी कर दिया हूँ। और ए भी कर देने के बाद इसका अंदर में जो पिक्चर है वो हल्का सा एक डीम होके दिख रहा है। आप लोगों को शायद नहीं दिखेगा क्योंकि इसका जो लाइट है अंदर में तो पिक्चर चल रहा है, देखिए हल्का सा एक लाइट है, लेकिन इस पे जो पिक्चर है पिक्चर पूरी तरह से आ, डीम हुआ है, मतलब पिक्चर नहीं है। और अंदर में जो साउंड है, साउंड तो ओके आ रहा है, लेकिन इस पे पिक्चर नहीं आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, इसको टीवी को पहले ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद इसका जो सिस्टम है, सिस्टम को चेक करूँगा कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। हमारा ट्यूब डैम हो गया है या हमारा सिस्टम से जो हमारा मेन पीसीबी होता है, मेन पीसीबी का कोई प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है दोस्तों, मैं क्या करूँगा, पहले टीवी को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखेंगे कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। और एक चीज़ देखिए, मैं जब मेनू दबाता हूँ, मेनू का लोगो हमारा आ रहा है, लेकिन हमारा जो पिक्चर है पिक्चर नहीं है। मतलब दोस्तों क्या होता है, हमारा ट्यूब डैम हो जाता तो हमारा पिक्चर का जो मेनू का जो लोगो होता है, लोगो नहीं आता, वो भी डिम दिखाता है, लेकिन इस पे पिक्चर का लोगो जो मेनू का जो लोगो है, लोगो दिख रहा है लेकिन पिक्चर नहीं दिख रहा है। मतलब क्या होता है, हमारा सिस्टम पे जो मेन पीसीबी है, ईएचटी को जो ABL सप्लाई दिए, दिया जाता है, आईसी को ABL सप्लाई दिया जाता है, उस पर कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए पहले टीवी को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को खोल लेता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को खोल चुका हूँ। ये रहा हमारा 20 इंच का ट्यूब है, इसका यॉक कॉयल, ये रहा मेन बेस पीसीबी और ये रहा हमारा मेन पीसीबी। आज का जो प्रॉब्लम है दोस्तों उसको चेक करेंगे। कहाँ से चेक करेंगे, पहले तो टीवी को पावर दे देते हैं। पावर देने के बाद हमारा टीवी स्टार्टिंग हो चुका है और स्टार्टिंग होने के बाद इसका जो ईएचटी है, ईएचटी का जो नीचे वाला जो स्क्रीन का जो बिसेट है उसको क्या करेंगे, थोड़ा सा बढ़ाएंगे। देखिए हमारा जो स्क्रीन है, स्क्रीन हमारा हल्का सा ब्लू दिख रहा है, लेकिन जो पूरी तरह से ब्लू होना चाहिए वो नहीं है। मैं इसको बढ़ा देता हूँ। देखिए इस पर रिटेक्स लाइन आ रहा है और ब्लू कलर भी हाई हो गया है। इसको जब हमारा ये वाला ट्यूब, ये वाला ट्यूब हमारा ख़राब होता तो क्या होता, ट्यूब हमारा डैम हो जाता, तो ये वाला रिटेक्स लाइन जो दिख रहा है ये रिटेक्स लाइन नहीं आता, क्योंकि ट्यूब पे जो हाई लाइट कंट्रोलर है वो काम कर रहा है, लाइट कंट्रोलर काम कर रहा है, लेकिन हमारा जो पिक्चर है वो पिक्चर नहीं आ रहा है। फिर से एक बार ये भी लगा लेता हूँ, मैं ये भी लगा के इसको फिर से एक बार पीसेट को बढ़ाता हूँ, जो हमारा स्क्रीन का पीसेट है। मैं ये भी दबा देता हूँ, जो ओके का बटन होता है, मैं ये भी दबा चुका हूँ। और ये भी दबाने के बाद इस पर पिक्चर देखेंगे, इस पर गौर कीजिए, देखिए हमारा पिक्चर अभी तक नहीं है। दोस्तों जब मैं पीसेट को बढ़ाता हूँ तो हमारा हाई रिटेस लाइन आ जाता है, लेकिन हमारा ए भी नहीं है। मैं जब वीडियो कॉल को खोल देता हूँ तो ए भी लिखा आ रहा है, लेकिन हमारा जो पिक्चर ए भी का पिक्चर होता है वो पिक्चर नहीं है। ठीक है, मैं क्या करूँगा, पीसीबी को पहले पलट लूँगा, पलटने के बाद इसको चेक करेंगे जो हमारे ए भी का लिखा आ रहा है कि नहीं। और एक बात बता दूँ, हमारे टीवी पे जो ए भी मोड को चेंज करने के बाद हमारा चैनल मोड आ जाता है, चैनल मोड पे इस पर हमारा स्नो होना चाहिए था, लेकिन इस पर स्नो नहीं है। मतलब क्या हुआ, आज का जो प्रॉब्लम है दोस्तों ये ABL सेक्शन का ही प्रॉब्लम है, क्योंकि हमारा ट्यूब सही है और ट्यूब सही होने का मतलब क्या होता है, हमारा मेन पीसीबी का ही प्रॉब्लम होता है। और मेन पीसीबी पे जो पिक्चर कंट्रोलर होता है वो वाला प्रॉब्लम हो गया। कैसे, जो वाला ABL सेक्शन हमारा पिक्चर देता है वो वाला प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं पीसीबी को पलटता हूँ। पलटने के बाद एक एक चीज़ को चेक करेंगे। जैसे दोस्तों आप लोगों को सभी को जो टेक्नीशियन है वो टेक्नीशियन को सभी को पता होता है हमारा ABL कहाँ पे होता है। एक तो ABL हमारा EHT पे होता है और EHT को सप्लाई देने के लिए हमारा एक आईसी से एक फीडबैक निकलता है, वो वाला जो सिस्टम है वो वाला सिस्टम हमारा EHT को कंट्रोल करता है। जैसे पहले तो आप लोगों को पता होगा जो टेक्नीशियन है, और जिसको नहीं पता है उसके लिए भी बता रहा हूँ। हमारे सिस्टम पे जो EHT होता है, जो पीसीबी पे EHT होता है, EHT पे एक ABL कनेक्टर, ABL सेक्शन रहता है। ABL सेक्शन पे कुछ वोल्टेज रहता है, वो वोल्टेज नहीं रहेगा तो हमारा पिक्चर भी नहीं आएगा, लेकिन मेनू का लोगो, वॉल्यूम का लोगो जो भी होता है वो भी आ जाएगा, लेकिन एबी सेक्शन पे जो पिक्चर आएगा वो पिक्चर नहीं दिखेगा। जैसे हमारे ए वाला देखिए, हमारे EHT पे ये देखिए ABL, ABL पे हमारा इस पे हमारा वोल्टेज होना चाहिए minimum minimum six volt, six volt से हमारा कभी कभी नाइन वोल्ट तक होता है। वो वाला वोल्टेज देखिए ABL, इस पे हमारा वोल्टेज दिखा रहा है 5.9 वोल्ट। मतलब क्या हुआ, हमारा EHT को जो सप्लाई होता है, EHT को सप्लाई है, EHT को सप्लाई कहाँ से दिया गया है, एक गौर कीजिए।
ये वाला ई को जो बी प्लस दिख रहा है, बी प्लस जो हमारा पावर सेक्शन से निकलता है, जो हाई वोल्टेज होता है, जो हमारा 110 वोल्ट 120 वोल्ट तक होता है, वो वाला वोल्टेज से देखिए ये वाला पॉइंट पे दो रेजिस्टेंट और एक तीन रेजिस्टेंट लगा के हमारा एबीएल को सप्लाई दिया गया है इस वाला पॉइंट से। देखिए ये वाला पॉइंट मतलब ये रेजिस्टेंट के साथ हमारा कनेक्टेड है एबीएल। एबीएल तो वोल्टेज दे रहा है 5.9, मतलब ईएचटी को सप्लाई हमारा है, लेकिन क्या हुआ हमारा कभी तभी भी हमारा पिक्चर क्यों नहीं आ रहा है, एक चीज़ गौर कीजिए। इस पे जो एबीएल पे एक ट्रांजिस्टर लगाया हुआ है, ट्रांजिस्टर के साथ हमारा आईसी का जो एबीएल होता है वो एबीएल हमारा प्रॉब्लम दे रहा है। जैसे देखिए ये वाला हमारा डायोड है, डायोड पे हमारा इस छोर पे हमारा वोल्टेज है, देखिए सिक्स वोल्ट दिख रहा है, 5.9 जो था, और दूसरा पॉइंट पे हमारा वन वोल्ट दिख रहा है। लेकिन ये वाला वोल्टेज हमारा मिनिमम 3.3 से हमारा 5 वोल्ट तक होता है। ये वाला वोल्टेज नहीं आने के कारण ही हमारा सिस्टम पे जो हमारा एबी का पिक्चर होता है वो पिक्चर काम नहीं कर रहा है। ये वाला पॉइंट कहाँ पे आया है, हमारा मेन आईसी पे चले जाइए, जो हमारा इस पे दिखेगा। देखिए ये बीसीएल दिख रहा है, ये बीसीएल वाला जो पॉइंट है, ये बीसीएल वाला पॉइंट पे हमारा ये वाला पॉइंट देखिए, बीसीएल वाला जो पॉइंट है, ये पॉइंट पे हमारा एबीएल कनेक्टेड रहता है। इस पे गौर कीजिए, थोड़ा सा भी वोल्टेज नहीं है। इस पे हमारा मिनिमम 3.3 से 5 वोल्ट तक होना चाहिए था, जो आईसी से निकल के आता है और फीडबैक देता है हमारा ईएचटी को, लेकिन इस पे हमारा वोल्टेज नहीं है, इसीलिए ही ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है। हमारा एबीएल प्रॉब्लम के कारण ही हमारा पिक्चर नहीं है। इसीलिए क्या करेंगे, ये आईसी से वोल्टेज नहीं निकल रहा है, मतलब हमारा आईसी खराब है। लेकिन एक काम कर सकते हैं आप लोग, लेकिन वो टेम्पोररी होगा। जो पॉइंट पे हमारा इस पे एक 3.3 वोल्टेज तक रहता है, जो हमारा फ्रॉम को और हमारा मेन आईसी को सप्लाई दिया जाता है। ये वाला 3.3 जो ये देखिए इनपुट ये आउटपुट, आउटपुट पे मैं चेक करूंगा, इस पे 3.2 दिख रहा है। ये वाला पॉइंट से एक जेनर डायोड लेके डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं तो हमारा आईसी खराब हो, हो जाएगा, या ये वाला ट्रांजिस्टर जो हमारा रेगुलेटर ट्रांजिस्टर होता है वो ख़राब हो जाएगा। इसीलिए क्या करेंगे, इस साइड से एक जेनर डायोड देके जो हमारा 41 48 वाला जो जेनर डायोड होता है वो वाला जेनर डायोड लेके इस पे कनेक्ट कर देंगे तो हमारा टेम्पोररी हमारा क्या होगा, ये वाला सिस्टम चालू हो जाएगा। क्योंकि ये मेन आईसी से जो वोल्टेज निकल के आता है 3.3 से 5 वोल्ट तक, वो वाला वोल्टेज निकल के आके हमारा ईएसटी को फीडबैक नहीं दे रहा है, इसीलिए ही ये वाला वोल्टेज देने के बाद हमारा पिक्चर चालू हो जाएगा। देखिए मैं क्या करता हूँ, एक जेनर डायोड लूँगा, इसका नंबर 41 48 का ये वाला ये ट्रांजी जो जेनर डायोड है, जेनर डायोड को इसको कनेक्ट करूँगा। दोस्तों देखिए मैं एक जेनर डायोड लिया और जेनर डायोड लेके इस पे कनेक्ट कर दिया। कहाँ से, जो हमारा 3.3 वोल्ट आउटपुट हो रहा है, तो देखिए 3.3 का आउटपुट हो रहा है और हमारा एबीएल का जो पॉइंट था, एबीएल बीसीएल का पॉइंट, उस पे देखिए इस पे हमारा 3.3 दिख रहा है, 3.2 वोल्ट, और आउटपुट पे दिख रहा है हमारा 2.5 वोल्ट। ये 2.5 वोल्ट हमारा ये आईसी पे जो बीसीएल का पॉइंट है, ये बड़ा देखिए हमारा बीसीएल का पॉइंट है, इस पे भी वोल्टेज दिखेगा। देखिए हमारा 2.5 दिख रहा है। मतलब क्या हुआ, हमारा आईसी से जो सप्लाई निकल के आता है जो इस वाला जेनर डायोड पे आता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कहाँ पे आता है, ये वाला जेनर डायोड पे जो हमारा एबीएल वोल्टेज का सौ पॉइंट पे कनेक्ट होता है, ये वाला पॉइंट पे देखिए हमारा three point, two point four volt आ चुका है। और 3.4 वोल्ट आने के बाद एबीएल पे कितना वोल्टेज था, देखिए 6 वोल्ट। मतलब हमारा 6 वोल्ट तो सही है, लेकिन इस पे जो फीडबैक मिलना चाहिए था वो फीडबैक मिल गया। और फीडबैक मिलने के बाद दोस्तों देखिए हमारा पिक्चर जो है वो ए भी जो लिखा होता है, ए भी लिखा हमारा थोड़ा सा क्लियर हो चुका है। और मैं क्या करूँगा, ये जो ओके बटन है ना, ओके बटन पे जो ए भी मोड आता है उसको दबाऊंगा। ए भी मोड पे चेंज करके मैं नॉर्मल चैनल पे दे दिया तो स्नो आ चुका है, मतलब हमारा पिक्चर भी आना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे, मैं ए भी को कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों मैंने इस पे ए भी को कनेक्ट कर चुका हूँ और कनेक्ट करने के बाद सिस्टम पे देखिए हमारा पिक्चर आ चुका है। लेकिन एक टेम्पोररी प्रॉब्लम सॉल्यूशन है, लेकिन आपको पता होना चाहिए ये तो हम लोग कभी-कभी टेम्पोररी काम करने के लिए कर देते हैं, लेकिन आ, पूरी तरह से सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा। जो हमारा इस पे वोल्टेज नहीं था वो तो आ गया है, लेकिन टेम्पोररी के बाद सही तरीके से काम करने के लिए हमारा जो मेन आईसी है, ये वाला मेन आईसी, मेन आईसी को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इसका पूरी तरह से सिस्टम काम कर रहा है, लेकिन एबीएल जो बीसीएल का पॉइंट है वो बीसीएल और हमारा एबीएल सेक्शन काम नहीं कर रहा है। इसीलिए इसका जो मेन आईसी है, मेन आईसी को चेंज करना ज़रूरी है। जैसे मैं दिखाता हूँ, ये वाला जेनर डायोड को फिर से हटा दूंगा। ये वाला जेनर डायोड को हटाने के बाद इसको मैं नया वाला एक आईसी लगाऊंगा। आईसी लगाने के बाद इसका वोल्टेज चेक करेंगे और हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं देखेंगे। ठीक है दोस्तों, इसका कितना वाला नंबर, कितना नंबर है देख लेते हैं। दोस्तों देखिए इसका नंबर शायद दिख रहा है T D A nine three four zero P S N three A nineteen twenty three ये वाला आईसी है। इस आईसी को चेंज करेंगे और नया वाला एक आईसी लगाएंगे या चालू वाला एक आईसी लगाएंगे। चालू वाला कैसे, जो हमारा पीसीबी से खुला हुआ ऐसे आईसी मिलता है वो वाला आईसी लगाएंगे, क्योंकि मेरे पास नया वाला नहीं है, मेरे पास एक पीसीबी से खुला है एक आईसी है। इस पे देखिए वही number T D A nine three four zero P S N three A nineteen twenty three ये वाला आईसी को इसको कनेक्ट करेंगे। ठीक है, मैं इस कनेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों देखिए जो पुराना वाला आईसी था इसको ओपन किया, ओपन करके जो मेरे पास रेडी आईसी था, चालू आईसी था, उसको कनेक्ट कर दिया हूँ। जैसे मैं पीसीबी से खोल के इसको कनेक्ट कर किया हूँ और इसके बाद क्या करेंगे, इसका वोल्टेज चेक करेंगे। ठीक है, मैं टीवी को पावर दे दिया, पावर को इंडिकेटर भी ऑन हो चुका है। ऑन होने के बाद इसका वोल्टेज चेक करेंगे। जैसे हमारा ये बीसीएल का जो पॉइंट था, ये बीसीएल का पॉइंट पे हमारा कोई भी वोल्टेज नहीं था, इस पे देखिए थ्री वोल्ट आ चुका है। जैसे मैं 3.2 वोल्ट के कनेक्शन से two point three point three volt का कनेक्शन से मैं एक जेनर डायोड देके जो वोल्टेज दिया था उस पर वोल्टेज आ रहा था 2.4 वोल्ट, इस पे हमारा आईसी से निकल रहा है 3.4 वोल्ट, मतलब ये वाला वोल्टेज इस पे भी दिखेगा। जो हमारा जेनर डायोड है इस पे दिखे दिख रहा है थ्री, जो ऑटोमेटिक कंट्रोल हो रहा है, देखिए जो 1.7 दिख रहा है। और इस पे बी एल पे वोल्टेज देखेंगे, ये देखिए फाइव पॉइंट एट, ये हमारा सही तरीके से काम करेगा। क्योंकि एक चीज़ बता दूं, हमारा 3.3 वोल्ट से जो सप्लाई दिया गया था जेनर डायोड देके वो फिक्स था, इसीलिए हमारा वोल्ट पिक्चर का कंट्रोल जो होता है वो कंट्रोल सही तरीके से काम नहीं करेगा। इसीलिए जो ए बी एल से वोल्टेज बी सी एल का पॉइंट से जो वोल्टेज निकल रहा है वो हमारा फिक्स्ड नहीं है, वो आईसी से कंट्रोल होके थोड़ा सा ज़्यादा थोड़ा सा कम करके वोल्टेज दे रहा था। उसके बाद ये वाला आईसी पे जो आईसी से जो वोल्टेज निकल के फीडबैक निकल के आ, आ रहा था, आने के बाद हमारे ई एस टी को देने के बाद हमारा पिक्चर थोड़ा सा और भी क्लियर हो जाएगा। क्योंकि इस पे जो कंट्रोलर नहीं था, डायरेक्टली वोल्टेज दिया गया था, कंट्रोलर पे थोड़ा सा पिक्चर क्लियरिटी आएगा। जैसे देखिए मैं इसको ए बी डालता हूँ, देखिए ए बी का पिक्चर कितना क्लियर है और स्नो पे देखिए और भी क्लियरिटी है। इसीलिए मैं बता रहा हूँ, कभी-कभी क्या होता है, जो कास्ट जो टेक्नीशियन ये काम करता है, जो डायरेक्टली एक वोल्टेज दे के आईसी को काम करवा देता है, वो कस्टमर का थोड़ी देर के लिए क्लियरिटी आ जाए, थोड़ी देर के लिए पिक्चर आ जाएगा, लेकिन आ, बाद में वो कस्टमर को पता चलेगा पिक्चर का कुछ भी तो प्रॉब्लम आ रहा है। इसीलिए आप लोगों को बता दूं, कभी भी ये वाला काम नहीं करना है जो डायरेक्टली वोल्टेज देना है। इस पे इसके लिए आईसी ख़राब हो गया तो नया वाला एक आईसी लगा लेना। लगा लेने के बाद इसका जो पिक्चर क्वालिटी है वो भी पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था हमारा टीवी पे जो कि जो पिक्चर नहीं था और हमारा स्नो भी नहीं था, ए बी का पिक्चर भी नहीं था, स्नो भी नहीं था, जो ABL का प्रॉब्लम था, ABL हमारा प्रॉब्लम कहाँ से आया? हमारा मेन आईसी से। जो मेन आईसी का ABL बा या BCL का जो पॉइंट होता है वो वाला पॉइंट से वोल्टेज नहीं आने के कारण ही ये वाला प्रॉब्लम दे रहा था। हमारे बी पे कोई भी पिक्चर नहीं था, इसीलिए नया वाला आईसी लगाने के बाद हमारा ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।